हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? दोस्तों आज हम आपके लिए बजाज की तरफ से आने वाली हाल ही में लॉन्च हुआ प्लेटिना 110 ABS का फुल डिटेल में रिव्यू देने वाला हूँ। इसका On Road Price कितना है, Mileage क्या मिलेगी, पुराने 110 से इसमें क्या क्या नया चेंजेस आया है, जानेंगे आज इस वीडियो में। तो आखिर तक मेरे साथ जुड़े रहे और जो लोग चैनल पर नए आए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइए ताकि इसी तरह की बाइक रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको दे सकूँ। सबसे पहले जान लेते हैं इस वाली नए अपडेटेड मॉडल में क्या क्या नया बदलाव आया है। फ्रंट में यहाँ पर एक ब्राइट डीआरएल मिल जाता है और एंटी स्किड ब्रेकिंग का स्टिकरिंग दिया हुआ है, क्योंकि इसमें आपसे कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम यूज हुआ है जिसमें पीछे का ब्रेक दबाने से सामने का ब्रेक भी काम करती है। सबसे बड़ा बदलाव की बात करें तो इसमें आपको ABS सिस्टम आपसे देखने को मिल जाएगी, जो कि अभी तक किसी भी 110 सीसी की बाइकों में नहीं दिया जाता है। फ्रंट में देखोगे तो यहाँ पर स्मोक ब्लैक कलर में वाइजर दिया हुआ है और नीचे एक बहुत ही बढ़िया ब्राइट डीआरएल मिलता है और इसमें आपको मल्टी रिफ्लेक्टर टाइप हेलोजन में हेडलाइट मिल जाती है। हेलोजन में टर्न इंडिकेटर दिया है। हेडलाइट के नीचे नंबर प्लेट लगाने की जगह। इस बाइक का फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया हुआ है जिसका ट्रैवल है 135 mm। एंटी स्किड ब्रेकिंग का स्टिकरिंग, रिफ्लेक्टर। दोस्तों इसका आगे की तरफ 240 mm की डिस्क देखने को मिलता है जो कि सिंगल चैनल ABS के साथ आती है और गोल्डन कलर में कैलिपर कितना शानदार लग रही है जो कि एंडुरेंस कंपनी की तरफ से ये आती है। दोस्तों इस बाइक के एलॉय का डिज़ाइन देखिए, वाई शेप में इसका एलॉय का डिज़ाइन दिया है और रिम की दोनों तरफ गोल्डन कलर में स्टिकरिंग दिया हुआ है। फ्रंट टायर का सेक्शन है अस्सी सौ सत्रह की, इसका दोनों टायर ही ट्यूबलेस मिल जाती है। ग्लॉसी रेड कलर में फ्रंट मडगार्ड दिया है और इसका साइड में व्हाइट एंड ब्राउन कलर की स्टिकरिंग देखने को मिल जाएगी। दोस्तों इस बाइक को आप साइड से देख लेते हैं, यहाँ पर साइड से ऐसा कुछ लुक्स देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अगर किसी का हाइट पाँच फुट पाँच या फिर पाँच फुट छः भी होगा तो इस बाइक को आराम से चला पाएगा। यहाँ पर गोल्डन कलर में प्लेटिना का स्टिकरिंग और साइड में व्हाइट एंड ब्लैक कलर में स्टिकरिंग देखने को मिल जाती है। दोस्तों इस बाइक का फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 10.5 लीटर्स और ये बाइक सिटी में आपको 65 आराम से दे देता है और हाईवे में 65 टू 70 के एमपीएल के बीच में रहता है। यहाँ पर आपको टैंक गार्ड भी कंपनी ने प्रोवाइड किया है। दोस्तों अब इसका इंजन स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं। इसमें 115 CC single cylinder air cooled FI engine दिया है जिसका मैक्सिमम पावर आउटपुट है 8.48 brake horse power and 9.81 newton metre का मैक्सिमम टॉर्क निकलती है ये इंजन। इस बाइक का टॉप स्पीड है 90 किलोमीटर पर आवर की और ये इंजन 5 स्पीड गियरबॉक्स के साथ आती है जिससे आपको बहुत ही स्मूथ राइडिंग मिलता है। दोस्तों इसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक कार्बोरेटर सिस्टम यूज हुआ है जिससे आप लोग तेल ऑफ ऑन और रिजर्व में कर सकते हो इस स्विच की मदद से। एग्जॉस्ट में O2 sensor.
इसमें आपको all five gears down shift देखने को मिलता है और side stand cut off sensor भी इसमें सेफ्टी के तौर पर मिल जाती है। यहाँ पर एक चौड़ी सी पिलियन के लिए फुटरेस्ट दिया है और पीछे की तरफ साड़ी गार्ड के साथ बहुत ही बड़ा सा फुटरेस्ट दिया है। दोस्तों, आप लोगों को मैं इस बाइक का एक बहुत ही बढ़िया चीज़ दिखाती हूँ। ये देखिए, इस बाइक में आपको गैस चार्ज नाइट्रॉक्स सस्पेंशन देखने को मिल जाएगी, जो कि किसी भी 110 सीसी की बाइकों के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। और इस सस्पेंशन का ट्रैवल है 110 mm। पीछे अस्सी सौ सत्रह की रियर टायर दिया है। आगे और पीछे का टायर सेक्शन सेम ही दिया है इसमें। रियर टायर में यहाँ पर ऐसा कुछ ग्रिप देखने को मिलता है। इसमें गियर बॉक्स फुल्ली कवर्ड दिया है। साइड में 110 ABS का स्टिकरिंग। इसमें अब पहले से बहुत ही बढ़िया सीटिंग कंफर्ट मिल जाती है, क्योंकि इसका कुशन बहुत ही शानदार देखने को मिल जाती है इसमें। पीछे की तरफ कंफर्ट एक लिखा हुआ है। ब्लैक कलर में छोटा सा एक ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाएगी। दोस्तों, अब इस बाइक का मीटर कंसोल देख लेते हैं। इसमें आपको इस नया अपडेटेड मॉडल में सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाती है। ये एक बहुत ही बढ़िया चेंजेस लाया है बजाज ने, क्योंकि 110 सीसी के अंदर अकेली एक ही बाइक है जिसमें आपको सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। इस साइड एनालॉग में स्पीडोमीटर दिया है और इस तरफ एक छोटा सा डिस्प्ले दिया है, जिसका अंदर gear position indicator, time, trip meter, fuel gauge, battery indicator ये सब देख पाओगे। और ऊपर की तरफ neutral light, high beam light, engine malfunction signal और एबीएस का सिग्नल देखने को मिल जाएगी। इस बटन को दबाने पर आप ट्रिप मीटर को रीसेट कर सकते हो। नीचे प्लेटिना का स्टिकरिंग दिया है और ऐसे कुछ दिखता है इसका चाबी। चाबी ऑन करने पर इस डिस्प्ले में आपको येलो कलर की लाइट जलते हुए दिखेगी, जो हेडलाइट ऑन करने पर ये लाइट जलेगी। और यहाँ पर आपको वही पहले जैसा ही नॉर्मल हैंडल बार दिया है। बहुत ही स्टाइलिश सा मिरर दिया है इसमें। लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर pass switch, headlight high beam low beam, indicator and नीचे हॉर्न का बटन दिया है। सिंगल हॉर्न मिलता है इसमें। इस तरफ headlight on off switch and नीचे सेल्फ स्टार्ट का बटन दिया है। दोस्तों, इसका पीछे की तरफ आओगे तो देखोगे राउंड शेप में टेल लाइट मिलता है, जो कि हेलोजन में दिया हुआ है। वही हेलोजन में turn indicator, reflector, number plate लगाने की जगह और पीछे एक बड़ा सा मडगार्ड दिया है। दोस्तों, अब इस बाइक का On Road Price जान लेते हैं। Kolkata में इस बाइक का On Road Price है 90,100 ओनली और ये बाइक टोटल थ्री कलर्स में अवेलेबल है। आप लोग जो कलर देख रहे हो इस कलर का नाम है कॉकटेल वाइन रेड। इसको छोड़कर और एक आता है sapphire black and ebony black. आप लोग कौन सा कलर पसंद करते हो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना। बाकी आप लोग अगर प्लेटिना 110 ABS खरीदने में इंटरेस्टेड हो तो स्क्रीन पे आ रही नंबर पे ज़रूर कांटेक्ट करिए। दोस्तों, आप लोग 110 सीसी की बाइक खरीदना चाहते हो और ख़रीदने में कंफ्यूज हो रही हो तो इस बाइक को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, कसम से मज़ा आ जाएगा। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।